आज हम बात करने वाले CSET के बारे में one of the most important and one of the most ignored topics सबसे ज़्यादा इग्नोर हम इसी को कर देते हैं कई बार सबसे ज़्यादा important भी यह है क्योंकि अगर आपने यह qualify नहीं किया तो आपका प्रेंस बेकार चलाएगा आपको पुरा साल चलाएगा लोगों को सबसे बड़ी बात पता है क्या one of the most confused topic भी है सबसे ज़्यादा confusion भी इसी topic में है क्या होता है माली यह history है history मैंने आपको बताया है कि यह book पढ़ लीजिए ठीक है history में आने बाताया है यह book पढ़ लीजिए इतने questions आते हैं आप पढ़ लेंगे सबको वही पढ़ना सबको वही चार दो किताबे पढ़नी है उससे हो जाएगा कुछ लोगों तो जारा पढ़ लेते हैं किताब कोई किताब कम पढ़ लेते हैं इस में तो पता ही नहीं कि आपको कितना पढ़ना है कोई इंसान एक साल तक प्रियारी कर रहा है तब भी पिर CSET में फेल हो रहा है कोई इंसान बिना पढ़े जा रहा है और CSET क्लियर कर ले रहा है ऐसी बहुत से लोग है है ना तो ये ऐसा पेपर है जिसकी त्यारी पर्सन टू पर्सन वैराय करती है आपको कि अपने रूटीन के अपका पेटन है त्यारी करना पड़ेगा मैं इस वीडियो में आपकी help कर सकता हूँ यह पताने के लिए कि आपको क्या क्या चाहिए अपना वो routine कस्टमाइज करने के लिए ठीक है तो इसको सबसरी बात पता के इस paper के साथ दिक्कत क्या है कि आप यह क्वालिफाइंग अगर यह क्वालिफाइंग ना होता तो तो इसमें जी जान लगा रहेते हैं सब कुछ करना है ठीक है इसमें क्या होता है बच्चों को लगता है कि हम जो मेहनद कर रहे हैं वो हमारी वेस्ट जा रही है हमारी क्या कर रही है हमारी क्या कर रही है उस चक्कर में क्या है वो उत्मा भी स्कोर नहीं कर पा रहा है कि जतना क्वालिफाइँ करने के लीचिए कुछ बच्चे ऐसे हैं जो इसमें बहुत सारा टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं इन्वेस्ट नहीं को हुँआ वेश्ट कर रहे हैं इसमें अगर क्वालिफाइंग नहीं नहीं पार नहीं होगी आपकी, ठीक है, तो सबसे ज़रा डर भी इसी में होता है, डर के कारण भी कहीं लोग क्या करते हैं, कि GS को टाइम को सेक्रिफाइस करके 60 को दे रहते हैं, और फिर उनकर GS स्कोल कम हो जाता है, ठीक है, और कुछ ल खुटको evaluate कैसे करना है, वो भी मैं आपको बता हूँगा, ठीक है, पहले syllabus देख लेते हैं, syllabus पता है हमें, C-cert का syllabus से, C-cert के paper में 80 question आते हैं, सबको पता हूँगा, ठीक है, 200 number का paper है, दो घंटे का होता है, अगर 80 question आ रहे हैं, और 200 number का paper है, तो एक question कितने marks को हो, और रही number क 2.5 marks का, यह बात हमें सबको पता है, अब क्या करना है, यह qualifying paper है, तो इसका मादला हमें 33% marks चाहिए, 33% marks का मतलब, हमें 66 marks चाहिए, out of 200, इसका मतलब, हमें net में 27 questions सही करने हैं, out of 80, जान रखो, 80 question आते हैं, आपको किस सिर्फ 27 करने हैं, और कभी-कभी मैं पताता हूँ, किस करने भी भारी बढ़ जाते हैं, ठीक है, खास तोर से जब आपने तैयारी धंसर ना की हो, ठीक है, इसलिए, इसलिए लोग जादा बहुत कभी-कभी क्या होता है, कि इसमें time waste करने लगते हैं, बहुत ज़्यारी करने लगते हैं, क्योंकि C-set में fail हो चुकी होता है, या वो तीन section होते हैं, English, Reasoning और Maths, जिसको हम कौन भी बोल देते हैं, ठीक है, Maths को, English में जो है, Majorly क्यों, English में ज्यादा कुछ नहीं चाहिए, English में जो चाहिए, 10th लेबल तक की grammar चाहिए, ठीक है, Communication Skills आने चाहिए, Communication Skills आने चाहिए, Communication Skills आपको तब आएंगे, जब आपको Reading Skills आती ह और Reading Skills के लिए जरूरी क्या है, Vocabulary, तो Basically घूम फिर के बाद कहां आ जाती है, कि Newspaper पढ़ो, आप मैगजीन पढ़ रहे हैं, पर अच्छी बात कोई दिक्रत नहीं है, बुक्स पढ़ रहे हैं, कोई दिक्रत नहीं है, जब तक आप NCRT नहीं पढ़ेंगे, जब तक आप Newspaper मेजरली नहीं पढ़ेंगे, तब तक आपके अंदर Reading Skills उतनी अच्छी डवलप नहीं हो पाएंगी, और कभी-कभी तो इसमें जो पैसे जाते हैं English में, वो कभी-कभी किसी ना किसी Newspaper से ही रहे होते हैं, या Related होते हैं, उनको समझने के लिए वो बच्चे अच्छे से कर पाते हैं, जो Newspaper daily पढ़ते हैं, एडिटोरी वगरा पढ़ते रहते हैं, syllabus में क्या क्या English के comprehension है, interpersonal skills and driving conclusion है, various steps और passages आते हैं, Reading Skills से पैसे, message और पैसे, meaning आता है, यह सब चीज़े English का syllabus है, basically आपको syllabus को, English में आपको syllabus को भज़ा breakdown नहीं करना है, आपको basically क्या करना है, आपको को grammar की बुक उठानी है, बता हूँगा अभी कोई स्ट्पोन के उठानी है, ना उठानी है, ठीक है, और थोड़ा सा आपकी वोकेप पर ध्यान देना है, जब वोकेप पर ध्यान देंगे, तो आपको आपकी reading skills भी अपने आप अच्छी हो जाएगी, और परहना तो आपको पढ़ लो, वो क्या बढ़ाने के लिए ही पढ़ लो, ठीक है, reading skills पढ़ाने के लिए ही पढ़ लो, लेकिन पढ़ते रहो, दूसरा, अब आजाते हम reasoning पे, logical और analytical दोनों टेक की reasoning आती है, ठीक है, syllabus क्या-क्या है इसका, alphabet test, series, directions भी बहुत ज़रा पूस देता है, coding and decoding तो आत आते हैं, ठीक है, तो अगर आपका reasoning में हाँ, ठीक ठाक है, बनला आप B-Tech background, engineering background से हैं, या आपके 10-11 में, या 10 तक भी आपने math पढ़ी हो, आपकी reasoning वारा math पढ़ अच्छ लिए है, कुछ लोगों का होता है, naturally उनको अच्छा होता है, ठीक है, तो उनको particularly किसी book को जाने के स अच्छ नहीं है, ठीक है, वो ठोड़े बहुत mock test वारा solve करेंगे, पीवाई की solve करेंगे, तो उनसे काम चल सकता, या कहीं से भी question ठालेजिए reasoning के, 1500 question solve कर लिए, मान लिए 10 question रो solve करते हैं, या महीने में देख लिए, हर महीने हर अपते 15 question solve कर लिए, इस तरह से कर लिए, आप त्यारी कितनी कर रहे हैं, त्यारी आप कितने time के लिए कर रहे हैं, अगर आपको एक सलवाद exam देना है, और आपका हाद बहुत है इस में reasoning में, तो आप फिर कोई bookie कर लिए और धीर धीर उसको करते रहिए, मैं भी बता दूँग कॉन से करनी है, ठीक है, अगर आपक quantitative aptitude है मारा, math से बहुत सारे topics हैं, लेकिन कुछ अरे topics हैं घुम पिर के पूस्ता रहता है, ठीक है, उनको अगर आप कर लेंगे तो आपका काम चल जाएगा, क्योंकि आप reasoning भी करेंगे, थोड़ी बहुत English भी करेंगे, थोड़ बहुत math से कर लेंगे, तो अगर आप इन सभ important है, train important है, boat and stream भी important है, SINCI मतलब simple interest और compound interest बच्पन से बढ़ते ही आ रहे हैं, pipes and system related question भी आते हैं, ठीक है, उसके बाद profit and loss, speed and distance, ठीक है, यह तो सबके favorite topic होता है, आप लोगों सबसे पहली ही करते हैं, जब योगी बच्चे उठाते हैं, mixture, mixture allocation जो topics आते हैं, clock, calendar और age related problems होती है, ठीक है, मेरा भाई, मेरे पापा से इतने चाल सोटा है, वो उससे इतना सल बढ़ा है, तो मेरी age कितनी होगी, इस तरीके question जो होते हैं, ठीक है, तो वो question भी आते ही है, इसमें एक topic है, जो आता है last में, मैं बता रहा हूँ, last में बता रहा हूँ, वो आता है data interpretation, DIGS को मो करने लगते ही है, ठीक हाने के बाद, इसकी, इसमें आपको एक फायदा और है, इसमें आपको फायदा ये है, कि इसमें क्या होगा, आपको एक data का चार्ट आएगा, data चार्ट वगरा कुछ आएगा, और उस चार्ट के basis पा आपको चार या पांच या तीन question दिए होंगे, तो कहने का मतलब एक question में आपके चार question बन रहे है, समझ रहे हो, तो एक topic से आपके चार question बन रहे है, मतलब अगर इसमें आप मेहनत कर लिए अच्छे से, तो passing basket में होने के लिए आपको 27 net में question चाहिए, 27 net में चार तो यही दे देगा आपको, अगर आपने सही से कर लिया तो इसको मत छोड़ेगा, इसको अच्छे से करिए, कुछ लोग कर अपने इसको छोट रहते हैं, इसको ऊप छोड़ेता है, इसको ऐसे करिए, इसको ऐसे करीए, जार question आता है, 4 में से 4 से, 5 कोशन आते है, 5 में 5 से, 3 में 5 से, 3 में 3 से, हो क्योंकि फिर क्या होगा आपको, पासी मास्टरे से स्टोवी सी करने है, बाई सी करने है, या ते अच्छी सी करने है, ठीक है न? समझे है न? तो ये इतको थोड़ा ध्यान देना है, तो सिलेवस का अनलेशिस हो गया, चलिए अब हम आगे बरते हैं, देखो, अब हमने सिलेवस की बात तो कर लिए, लेकिन सिलेवस की बात करने के बाद, सी सेट एकदाम के लिए कुछ टिप्स होती है, कुछ बाते हैं, जो आपको ज़रूर अपने जहन में रखनी है, दिमाग में रखनी है, और वो बात दिमाग में रखने के साथ-साथ ही आपको त्यारी करेंगे, अगर आप वो चीज़े दिमाग से निकाल देंगे, तो आपके तैयारी या तो आप बहुत ज़रा टाइम देने लेगे सी सेट को, अपना टाइम बरबात करेंगे, या आप उसको इनोर करने लगे, और फिर वो यह होगा कि आपका एक साल खराब हो जाएगा, क्योंकि सी सेट बहुत ज़री फेल कर देता है, ठीक है, सी सेट में बहुत बच्चों के साल खराब किया, in fact, लाइक खराब किया है, क्या है, बी कंजिस्टेंट, आप चाहे हफते में एक बार, एक टेस्टे पर स सी सेट में, और आपको डेली पढ़ना है, तो यह नहीं कि आप 5 घंटे पड़ी है, आप 5 घंटा पड़ी है, लेकिन डेली पड़ी है, consistency is जखी, सी सेट में, छोड़ दिया, तो फिर ठोटी जाएगा फिर वो, ठीक है, तो फोकस, ज्यादा करना आपको, अगर आप वीक है अगर आपको यह this score ठीक ठाक है, मैंली बार पर हैं तो आप हफ्ते में एक दो सेट भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, अगर आप बोर से उपर हैं, तो तो कोई दिक्कत ही नहीं है, उसमें तो क्वालिफज करना है, अगर महालए जिआ क्वालिपई से, मालली से क्वालिफ़ा य तो मुरे को दिखते ही नहीं है ठीक है अगला आरह डोंट इंवस्ट तूमस ताइं यह बात ध्यान रखो क्वालिफाइंग मार्क्स वोपर जाते ही तीस-पैंटिस कोर्शन जहां सही होने लगे उसके फिर आपको टेंशन देने की जोड़ती है ठीक है प्रेक्टिस करते हो क लगी जाते हैं यह भी आपको बताने वाला हो सबसे बड़ी चीज जो है यह पैचानिए कि आपकी स्ट्रेंट और वीक्नेस क्या है मतलब कौन से टॉपिक्स आपकी अच्छे कौन से टॉपिक्स आपके अच्छी नहीं है यह कैसे पता चलेगा प्रेक्टिस करके टेक्टि चलेगा कि आपको इसको बढ़ रहाया धट रहा है ठीक है अगला क्या कर है अगला क्या आख ट्रॉट्स उनको जारा फोकॐस करने काश्र कि क्यूंकि देखो तीनों जो चीज़ं नहीं यह नहीं होती तो इस पर भी बात करेंगे जो बागी जो तीज चीज आ रीजिनीं औ होलेगा वहीं जो commerce जो science के students हैं उनके concepts तो जातर reasoning के और math से clear ही होंगे ठीक है तो उनको क्या उनको practice पे जारा focus करना है उनको जारा सारा practice करना है उनको जातर जो बीटे background के होते हैं mainly उनको कुछ जारा करनीज होते हैं पड़ती है वह स्मॉक अब आने वाला वह भी time according to requirement कितना time देना है यह आपकी requirement आपको खुद पहचाननी है पहचानने के कैसे हम अंगले section पर आते हैं evaluate करके खुद को evaluate करना है evaluate करने का तरीका क्या है सबसे पहला तरीका जो तीन step में बनाता हूं यह आपको तीनी step में क्या करना आपको सबसे पहले आपको क्या करना है पाच पी वाई की उठाने है ज्यान रहे लेटेस्ट पी वाई क्यू नहीं उठाना मतलब अभी अगर यह दो 2024 में वीडियो बन रही है तो 2024 का C-cert का पेपर आपको नहीं उठाना है कर लिया है पहले तो छोड़ दो उसको कोई बात नहीं कोई भी 2023 का रख दो साइड में उससों में उठाओ ठीक है एक पेपर आप अभी 2024 वाला 2024 वाला आपको उठागे साइड में रख किया उसका अप उठालिए इनको सॉल्व करो पाच उठालो छे उठालो जितने भी आप उठी लेगे इनको सॉल्व करो इनको अच्छे सॉल्व करो इनको सॉल्व करोगे आप ये प्रैक्टिस हो जाएगी इनके आपको सॉल्व करना है फिर देखना आप गलती कहां कर रहे है इनको उसको आप पेपर की तरह सॉल्ट कीजिए जैसे आप एक्जाम सेंटर में सॉल्ट करते हैं और फिर जो स्कोर आएगा वो आपकी उकात होगी कि आप किसने पानी बहुँ समझें लेटस्ट वाला जब आप सॉल्ट करेंगे वो आपकी असली उकात होगी अगर उसमें आपके 80-100 के बीच में स्कोर बैट रहा है पासी माक्स केतने हैं? 66 80-100 के बीच में स्कोर बैट रहा है तो फिर आपको कुछ नहीं करना है फिर आपको का करना है बाकी बचे हुए? 2011 से जितने भी PYQs हैं उनको solve करना है और हफते में 1 mock test लगा लो ताकि आपके rhythm बनी पे और कुछ नहीं करना आपको हाँ ये जुरू करना है कि mock test 8-10 लगाने के बाद फिर दुबारा PYQs देखने हैं ये जुरू आपको करना है ठीक है लेकिन test paper ही करना आपको practice हफते में एक करो ठीक है उसके लावब कुछ नहीं करना एक कर लो दो कर लो आपके मरदी है समझगे अगर आपके score 66-80 के बीच में बैट रहा है तो आपको थोड़ इसी चिंदा करने के जुरूदा रही है स्कोर आपको आपका पता चली जाएगा आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप अपना score मुझे send कर दीए comment में लिख दीजिए मैं आपके score के साब से आपकी strategy बता दूँगा कि आपको कितना ध्यान देने के जुरूद रहा है ठीक है उन में से कुछ selective topics आपको ऐसे चाटने है आरदस जीज आरदस पंद्र को topics कि जो आपको लगता है कि आप कर सकते हैं आपको बहुत ज़्या परिशानी नहीं होगी उन topics पे फिर आपका हुकान करना है अगें फो फिर होई आपकी strength और weakness अगर आपको लगता, आपकँ एंग्जिश अच्छी यरे तो आप ENGLEISH को इतना आचा कर लीजिए के आपके उसमें इसमें ही score बढ़ जाए आपकी जाए ऐसे में बहुत चाटने हम झाले तो फिर क्या होता है, कि आपको बहुत ज़ज़ा महत नने होगी ठीक है कैसे करना है वो अब हम अगले section पर आते हैं क्या है C set की book list और C set की जो book list है GS की जो book list है उससे अलग होती है C set की book list यह भाद ध्यान लगना तुकि GS की जो book list है वो सबके लिए same है सबको वही किताब पढ़नी है history में 4 किताब दे बता दी आपको पढ़नी जोगर्फी मैं बता दी एंचार्टी पढ़नी तो सबको पढ़नी है लेकिन C set में अधा नहीं है C set में आपके coding आपको किताब पढ़नी है जैसे की यहां पर मैंने तीन केटेगरी बनाई है, सबसे पहली केटेगरी इसको मैंने बीच में रख दिया है, यह वो लोग हैं, जो इंगर श्यांसर्ट से उपर आ रहा है, असील्फों के बीच में आ रहा है, ठीक है, यह पासिमाक से उपर आता है, यह जो इनका इंजिनिंग बैग्गराउंड है, तो इंजिनिंग बैग्गराउंड है, तो उनकी रिनिगर मैं सब्च्छी होती है, इंग्लिच भी थोड़ी ठीक होती है, ऐसी वात ही पैसेश करके, जो बीचे को अगरा, अलो जिनों ने बीचे को अगरा किया, उनकी थोड़ी सी, यह लोजिकल, लोजिकल अबिलिटी बढ़ जाती, तो ऐसी वागराबी कर रहेते हैं, एक दो तो करी लेते हैं, ऐसा नहीं के बिलकुल ही खाज़ी शोड़ कर आएंगे, तो उनको कुछ नहीं करना, उनको से पीवाई की उठालो, जोड़ा ग्यार से दोड़ा टोविस तो जोड़ा पंद्रा पीवाई की उच्छोड़ कर देंगे, तो पंद्रा आफ्टे तो उसी में निकल लाएंगे, ठीक है, और कुछ मॉक्टेस उठाले ना, जितने भी आपको ठीक लगे नहीं से भी, तो उससे उनका काम चल जाएगा, दूसरी कैटेकरी जो आती है, वो वो आती है, जो थोड़ा 66 के आसपास है, 50 से 66 के बीच में जिनका स्कॉर बन रहा है, तो उनको क्या करना है, उनको 80 प्लस जाना है, जाना है, जिनको 80 प्लस जाना है, तो उनको क्या करना है, उनके पास दो अप्षास है, पहला तो वो यह है कि वो यूट्यूब की साहरता ले है, कोई भी C-set की वीडियो देख ले, कोई भी कोर्स होगरा C-set को होता है, वो पूरा देखे एक की, अपने एक ही टॉपिक आप बार बार पड़े जा रहे हैं, आपको पता है नहीं चल पा रहा है, आप देख लें ये टॉपिक, आपका स्लिवस हो जाए, यह इस बात के भी जाना किए है, आप अलग लग टॉपिक जो आपको पड़ते रहे हैं, ठीक है, तो सी सेट की वीडियो देख लिए, साहरे टॉपिक सापने यूट्यूब से कंप्रीट कर लीजिए, हर टॉपिक के बाद उसके सोरे से कॉश्चन लगा लीजिए, आपको परदा चलता जाएगा, फिर बाद में, जैसी एक सेक्शन खतम हुआ, इस तरीके से आप कर सकते हैं, तो आपका स्कोर धीरे-धीरे वही 80 से उपर आ जाएगा, 80 से उपर रहना आपको 100 की बीच में ही रहना है, ठीक है, 80 से उपर एक बाद आगे हैं, तो फिर आपको से पैक्तिस ही करनी है, या अगर आप वीडियो पर नहीं जाने चाहते हैं, तो एक किताब आती है, अरियहन की बुक फोर सी से टाथी है, इसी खास बात ही है, कि इसमें पीवाई क्यूज भी दिये हुए हैं, और मॉक टेस्ट भी दिये हुए हैं, तो इस बुक को आप कर सकते हैं, अगर आप वीडियो नहीं जाने हैं आपको तो, इस बुक को भी आप फोलो कर सकते हैं, इसको आप फोलो कीजेगा, या कोई भी और जो बुक आप उच्छे रखते हैं, या पहले से करना हो तो उसको भी कर सकते हैं, आपको दो के सब कुछ है उनको से प्रैक्टिस करनी है दूसरे जिनको थोड़ा खत्रे में डाम रोल बोर्डर पे थोड़ा बोर्डर से नीचे है उनका इससे हो जाएगा अगर आपका इससे भी नहीं हो रहा है अगर आपको कुछ ऐसा रहा है कि नहीं मुझे यह तो चलो हो गया ठीक है लेकिन इसके बाद भी मेरा सेवन्टी तक ही पहुँच पा रह रहा है या उतना अच्छा नहीं हो पार है मुझे डर लग रह रहा है तो आपको कुछ टॉपिक्स करने है कि आपको लग रहा है में 2- तो मैं 80 तो पर पहुंचाँगा, या आप उस तेकृरी के हैं, कि आपको बिल्कुली C-set के बारे में बिल्कुली एकदम कुछ नहीं पता है, ना आपको English पे Comprehension अच्छे से आता है, आपको reasoning को उतनाच्छे सा आते है, ना आपको से करना तो आपको बहुत ही जड़ा बहुत कम बन रहा है ठीक है तो एक तो स्कोर कम होता उपर से ज़ो गलत होते हैं वह जड़ा कम कर देते हैं है ना तो बहुत ही जाद अगर बिल्कुल ही डामा डॉल है तो अरसरवाल की बुक आती क्वांट और रिजनिंग के लिए अच्छे से एक्स्टेंग किया हुआ है बहुत ही सिंप्लिफाई तरीके में एक्स्टेंग किया हुआ है ठीक है थोड़ी मोटी जोड़ा टाइम जो लीजिए तो आपका बेसिक के वजाएगा फिर दुबारा अगेन आपको आपका स्कूर बढ़ेगा तो फिर दुबारा पिस क्या टिक्रीम आ जाएंगे शांस्ट वाली में तो फिर आपको यही पीवाई क्यूद उठाने है या मोक टेस्ट उठाने है ठीक है वोई प्रक् अब इंग्लिश जो है इंग्लिश लेंग्विज है इंग्लिश में आपको पैसे कोई कथा नहीं लिखनी है ठीक है तो सबसे बड़ी बात है लेंग्विज क्या सबसे अच्छा तरीका क्या करने का कि प्रैक्टिस की लिए प्रैक्टिस कैसे करेंगे आप प्रैक्टिस के पढ़ना परेगा आपनी रिडिंगी सक्षी करने के लिए एक है रिडिंगी स्किल जब तर अच्छी नहीं होंगी तर अपको पता ही चलेगा पैसिस में क्या लिखा होगा है के लिए या तो आप एक काम कीजिए तो अपना जो भी आपको माली ये पैसे पढ़ रहे हैं आप कोई दिक्कत आई कोई वार आया नहीं समझा रहा है फोन उठाया सरच कर लिया वहीं पे लिख लिए लिख लिए आप उसमें वह कर सकते हैं या आप दिखनारी उठाएं पर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो फोन साइरें पे लगा दिया फिर उठाते हैं तो अब दिक्शनरी भी देख सकते हैं कोई बात नहीं है दूसरी बात क्या होती है फिर टीजी ची आती है अब यहाँ पर चलो ठीक है निश्वर पढ़ रहे हैं लेकिन चीजों को समझने के कोई भी 10th लेबल की बुख पर डीक्रामर के लिए ठीक है उसमें एक रनेन मार्टिंग आती है हाई स्कूल वाली वो भी आप देख सकते हैं आप चाहें तो वह भी अच्छी बुक है नहीं तो ICSG के 10th की क्रामर की बुख भी देख सकते हैं वह भी अच्छी किताब है अगर आपसे प्रैक्टिस ही करते जा रहे हैं तो भी आपको खाम सिल जाएगा बगर आपको फायदा लगा दस पांट प्रैक्टिस सेट लगा के तो ठीक है नहीं तो फिर आप ये बुक्स वाला पर आपको जाना ही बड़ेगा आपको अब उसमें आपको पूरी बुक पर करनी है या कुछ टॉपिक करके आपका काम हो जाएगा वो तो आपका स्कॉर पर डिमेंट करता पर स्कॉर कितना प्रैक्ट पांच-छे टेस्ट लगाने के बादेंगे सबसे बड़ी इंपॉर्टन चीज यहां पर जो हम भूल जाते हैं एक चीज आपको जहान रटनी है कि इस पेपर इस वालिफालिफ आपको ये पेपर टॉप नहीं करना है 80-100 असी पर पहुंच गए इतना ही मैंटेंग करके रखिए इसी से सो के बीच का स्कॉर ही आपको मैंटेंग करके रखना है डिफिकल पेपर होगा तो स्कॉर अपने पहुंचाएगा 90-500 पहुंचाएग उससे ज़्यादा आपको करने के जूद नहीं आप यह नहीं कि आपको अलड़ी सो आ रहा है कि नहीं मैं तो और नोपी टॉपी कर लेता हूं चार्टॉपी कर लेता है 120-140 करता हूं टाइम वेस्ट होगा कोई फायदा नहीं होने वाला उससे ठीक है तो क्वालिफाइंग 33% मार्ब से 80 सोगा स्कोर आपको ठाऒना है ठीक है वह आपको सिです एक स्सौर करके हो जा रहा है c 막 लीजे आपण बहुत को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है थैंक्यू